आज किस वीडियो के माद्यम से दोस्तों बात करेंगे आई हुई एक लेटेस्ट अपडेट के बारे में अपडेट जबी निकल के आ रही है बिहार LRC के तरफ से तो बताना चाहूंगा बहाली परकरिया में हुई है गाडलाइन्स की अंदेखी तो अभी जो है कुछ इस परक परी के चलते भूमी सर्वेक्षन के मामले में राज्यस पर भूमी सुधार विभाग के सक ये धरा पर पानी फिरनी के आशंका यानि की तकनिकी गरबर की चलती ये पूरी आशंका जताई जा रहा है बहाली परकरिया जो है खत्म हो गई है तो आप लोग बताना चाहूंग बंद्वस पद्रजिकारी का रिजल्ट भी अपलोग का आ गया है और बात बाती सबका रिजल्ट अभी अटका हुआ है इसी के साथ यहां पर बता जा रहा है कि इधर बंचित आबेदेकों को जो है एक तकनिकी पहलू को उठाकर पटना हाई कोट का जो है दरवाजा खट- और यह नतीजा निकला है कि अब तक सभी पदों का रिजल्ट जारी नहीं हो पाया समीदा पर बहाल होने बाले करीब 8000 ने करिमियों कोई बल पर ही भू सरविक्षिन का जो है मनसूबा बांधा गिया है इनकी जो बहाली स्रीप काम के लिए हो रही है काम पूरा होने के पर परकरिया पूरी होने के बाद बीभाग ने विशेश तरविशन सायक बंदौस पदेद्यकारी पत के लिए परिच्छा का रिजल्ट घोशित कर दिया था जो कि अब लोग को बताए और इसी के साथ पटना हाई कोट से रोक लगाने की कारण सफल अवार्थी की जो है प अभी पदों के लिए बहाली को हाई कोड में चुनोती डी गई है और बीभाग को कोट की और किस्ते में नोटिस दिया जा रहा है और साती साथ विशेश शर्विशन सायक बंदौस पदेद्यकारी मामले में अगली महिने में जो है त्यरों तारीक को सुनवाई होगी तो ब देने के लिए कआ गिया है अभार्थी जो है बहुत टूट्या है बहुत गलती पाया गया है लेकिन एक मामले में बिभाक की कमिव पकर आ रही है कि इसे की मामले में जो है देखने वाले भी भागे अधिकारी भी सिफ़कर करती या आधार बन सकता है तो देख पाएंगे यहां पे अभी आप लोग का यह पूरी परकरिया को रत करने का पूरा यहां पे आशांका जता जा रहा है और साथ इसाथ आप लोग को बताना चाहूंगा गार्डलाइन्स के मुताबिक राजी के संस्थान में परने वाले चालिस फिसी आरेक्षन देना है यह मांग बिहार के छात्रेगन का यहां पे हो रहा है शुरू से लेकि जबकि बहाली में बारता या फिर आरेक्षन का लाब उन्हें दिया गया है जिनने सरकारी अस्थान से परहाई की है तो आप लोग को बताना चाहूंगा जो प्राइबेट संस्थान से परहाई की है उनको यहां पे यह लाब नहीं दिया जा रहा है उनको यह लाब देने का सरकार से गुहार है तो इसी के साथ यह जो है आबार्थियों में जो है बरी संक्या में उनकी है जिनों का जो मानना है कि नीजिश अस्तान से यहां पर बारता ना देने से पहले नजर आने से समाइने प्रशाशन विभाग के गार्डलाइन्स का उलग्धन है और यह जो है अक्षम भी है और अब भू सर्वेक्षन का पूरा मामला हाई कोट की तहत आदेश पर निर्वर हो गया है अगर बहाली को मानित्या मिल जाती है तब दिसंबर में सर्वेक्षन की शुरू हो सकता है तो यहांनी की कूल मिला की ब प्रदों के लिए इसका पज्ज है विश्यक्षर्वेशन सायक बंद्वस पदेख़ारी यह प्लो का जो रिजल निकला और साथी साथ सभी का अभी हाई कोड में मामला चल रहा है यह आरेक्षन का मामला चल रहा है 40 फिस्षिदी का और साथी साथ अभी यहां पर आशंका पी जाता जा रहा है अगर कोट यहां पर जो है अब तकनीकी गरवरी जो हुआ है गार्डलाइन्स की जो है यहां पर अंदेखी हुए सभी कुछ मिला के यहां पर बताई जा रहा है कि अभी रद होनी के कागार में है अगर रद नहीं होती है तो दिसंबर तक पूरा परकर पूरा कर लिया जाएगा आप आगे इसकी जो भी नोटिस आएगी आप लोगों के साथ इसी तरह शेर करते रहेंगे जुरे रहिएगा बने रहिएगा चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा तो मिलेंगे बहुत जोल और एक वीडियो में तब तक कि लिए धन्यवाद